Hello students, myself Nikita Sabu. Today we will discuss about HARYANA DTSE solution for class 5th subject EVS. So first question जो है हमारे पास वो है which of the following animal is endangered? कौन सा एनिमल है जो कि संकटग्रस्त है, ठीक है, मतलब जिनका नंबर जो है हमारे पास कम है, हमारी अर्थ में जिनका नंबर कम है तो वो है टाइगर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास करेक्ट ऑप्शन चला जाएगा second. Now next question, for what purpose elephants are killed? ठीक है, एलिफेंट्स को किल क्यों किया जा रहा है, क्या उनके पीछे का रीजन है? तो एलिफेंट को किल किया जा, जाता है उनके टस्क, टस्क के लिए, मतलब उनके टीथ के लिए उनको किल किया जाता है, ठीक है। Next question, what is the sleeping time of python? मतलब अजगर के सोने का समय क्या है, तो अजगर कितने घंटे सो रहा है मतलब एक दिन में, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर रहेगा 18, मतलब जो हम अजगर है वो 18 आवर्स उसके स्लीपिंग आवर्स होते हैं 18, ठीक है। Next question, which of the following is our national bird? ठीक है, तो ये हम सब जानते हैं कि हमारा नेशनल बर्ड कौन है, पिकॉक, ठीक है। मोर क्या है हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर चला जाएगा peacock. Next question, Nag Gumphan, Nag Gumphan designs are used in the rangoli and embroidery in the state of. Nag Gumphan क्या होता है, मतलब उसमें ना स्नेक्स की ऐसी डिजाइंस बनाई जाती है, उनको किस तरीके से मतलब रंगोली जैसे किस स्टेट में उनको यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा गुजरात। गुजरात में इन डिजाइंस को रंगोली बनाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन रहेगा Gujarat. Next question, which dance form have movement similar to snake movements? यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर रहेगा कालबेलिया डांस। कालबेलिया डांस जो होता है वो सिमिलर होता है, मतलब उसको हम सपेरा डांस भी बोलते हैं, ठीक है, तो सिमिलर होता है स्नेक डांस के, इसलिए हम यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन चला जाएगा Kalbelia dance. Now next question, the medicine for snake bite is prepared from. Snake bite की जो मेडिसिन है वो किससे प्रिपेयर की जाती है? स्नेक के पॉइजन से ही, जो वेनम लिखा हुआ है इस स्नेक के पॉइजन से ही उसकी मेडिसिन को प्रिपेयर किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वेनम, जो फर्स्ट ऑप्शन है। Now next question, why government has made laws for protecting wild animals? ठीक है, मतलब वाइल्ड एनिमल्स को बचाने के लिए, जो भी जंगली जानवर हैं उनको बचाने के लिए गवर्नमेंट ने लॉज क्यों बनाए हुए हैं, क्या लॉज उन्होंने बनाए हुए हैं? तो prohibiting hunting, prohibiting catching wild animals, selling their body parts, all of the above. देखो हंटिंग को रोकने के लिए लॉज बने हुए हैं, ठीक है, हंटिंग को प्रोहिबिट करने के लिए, कैचिंग वाइल्ड एनिमल्स उनको पकड़ने के लिए हमको रोक लगानी है और उनको उनको पकड़ के कुछ बॉडी पार्ट्स उनके सेल कर दिए जाते हैं, तो उस चीज को भी आपको रोकना है। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन करेक्ट है, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो ऑल ऑफ द अबव है ये करेक्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। Next, What is given to a sick person for getting instant energy, ठीक है, इंस्टेंट एनर्जी अगर हमको चाहिए तो हम क्या लेते हैं, ग्लूकोज लेते कि नहीं लेते इंस्टेंट एनर्जी के लिए। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ग्लूकोज ड्रिप। कोई पेशेंट है, ठीक है, तो उसको भी क्या दिया जा रहा है, ग्लूकोज की ड्रिप उसको लगाई जा रही है जिससे उसको इमीडिएट एनर्जी मिले, ठीक है। तो ये, ये ऑप्शन हमारे नहीं रहेंगे, हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा ग्लूकोज ड्रिप, ठीक है, क्योंकि glucose is the source of energy. Now next question, which part of the tongue taste bitter, ठीक है, हमारी टंग जो है ना, हमारी टंग में टेस्ट बड्स होते हैं, ठीक है, हमको टेस्ट का पता चलता है ना, मीठा, खट्टा या कड़वा, जो भी टेस्ट है वो हमको कैसे पता चलता है, हमारी टंग पे टेस्ट बड्स होते हैं। तो हमारी टंग में लास्ट पे, ठीक है, बैक पोर्शन में, आ, मतलब हम टेस्ट बड्स जो होते हैं वो बिटर टेस्ट के लिए होते हैं, हमको वो रिकॉग्नाइज करवाते हैं कि टेस्ट बिटर है कि क्या है। तो यहाँ पे बैक पोर्शन आ जाएगा इसका correct answer. Next question, what is the muscular bag of digestive system called, मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम का बैग लाइक स्ट्रक्चर कौन सी होती है डाइजेस्टिव सिस्टम में, ठीक है, बैग लाइक स्ट्रक्चर कौन सी रहती है, स्टमक, ठीक है, मस्क्यूलर बैग रहता है, स्टमक में मसल्स होती हैं, ठीक है, तो मस्क्यूलर बैग स्ट्रक्चर होती है और बैग जैसा तो होता ही है, ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर चला जाएगा स्टमक, ठीक है। Now next question, which nutrients give, give us energy to do work, ठीक है, कौन से न्यूट्रिएंट्स हैं, हमको फोर ऑप्शन दिए गए हैं, तो हमको पता है फैट्स एंड कार्बोहाइड्रेट्स जो होते हैं ये हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, ये सोर्स है एनर्जी के। नेक्स्ट क्वेश्चन, गढ़सीसर झील, Gadisar lake is located in, Gadisar lake कहाँ पे है, कहाँ है, तो गढ़सीसर लेक जो है वो राजस्थान में है, जैसलमेर में गढ़सीसर लेक होती है, ठीक है। Next, in Kalahandi many labours are dying due to, Kalahandi में मजदूरों की मौत क्यों हो रही है, किस वजह से, क्या रीजन है उनकी मौत होने का, तो यहाँ पे आंसर करेक्ट आएगा हंगर, भूख की वजह से उन लोगों की वहाँ पे मौत हो रही है। Next question, why do we keep food and vegetables in refrigerators, ठीक है, रेफ्रिजरेटर में क्यों रखते हैं हम फूड को और वेजिटेबल्स को, जिससे वो लोग वो जो है वो फ्रेश रहे, ठीक है, वो लॉन्ग टाइम के लिए वो फ्रेश रहे, इसलिए तो रेफ्रिजरेटर में रखते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। Next question, potato and tomatoes came from which country, South America, यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, साउथ अमेरिका से पोटैटो एंड टोमेटो आते हैं, ठीक है। Next, which nutrients helps in our body growth, कौन से न्यूट्रिएंट है जो कि बॉडी ग्रोथ में सबसे ज्यादा हेल्प करते हैं, तो यहाँ पे फोर ऑप्शन है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा प्रोटीन्स। बॉडी ग्रोथ दिया हुआ है ना, इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे प्रोटीन हो जाएगा। Next question, Why should we do rain water harvesting? Rain water harvesting हमें क्यों करनी चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है to make use of rain water, rain water को यूज कर रहे हैं हम, ठीक है, उसको यूज कर सके इसलिए। टू स्टोर रेन वाटर, उसको हम स्टोर कर ले जिससे हम उसका फर्दर यूज कर ले। Increase the underground water level, underground water level जितना रहेगा उतना पानी हमको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, इसलिए यहाँ पे ऑल ऑफ these option जो है वो करेक्ट रहेगा, ठीक है। Next question, paint is soluble in, paint जो है वो किस में घुल सकता है? वाटर नहीं होगा, मिल्क नहीं होगा, लेमन नहीं होगा, केरोसिन, केरोसिन में पेंट को घोला जाता है, उसी में वो घुल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा second, kerosene. What did Gandhi ji do to break the salt law? Gandhi ji ने क्या किया था सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने के लिए? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा दांडी मार्च, इसको सॉल्ट मार्च भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा first Dandi march. Now next question, name the sea on which everything floats. तो यहाँ पे आंसर रहेगा डेड सी। डेड सी में जो है वो सॉल्ट की अमाउंट बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से उसमें हर चीज़ तैर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रह जाएगा Dead Sea. Next question, which is the highest peak of the world? तो हम सब जानते हैं हाईएस्ट पीक कौन सी है, माउंट एवरेस्ट जो है वो हाईएस्ट पीक है, सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है। Next, who was the first woman to conquer the Everest? ठीक है, एवरेस्ट पर फतेह करने वाली सबसे पहली महिला कौन थी? तो यहाँ पे आंसर आएगा बछेंद्री पाल, ठीक है, सबसे पहले कॉन्कर करने वाली बछेंद्री पाल थी, ठीक है। Next question, where is Golconda fort situated? कहाँ पे है गोलकोंडा फोर्ट? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा हैदराबाद। हैदराबाद में ये फोर्ट जो है ये सिचुएटेड है, ठीक है। Next question, where is Gateway of India situated? Gateway of India कहाँ पे स्थित है? तो यहाँ पे आंसर आएगा मुंबई। मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया सिचुएटेड है, ठीक है। Next question, who was the first Indian to go to space? ठीक है, कौन फर्स्ट इंडियन कौन था जो अंतरिक्ष में गए थे? यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा राकेश शर्मा। राकेश शर्मा जो है वो अंतरिक्ष में पहले जाने वाले भारतीय थे, ठीक है। Next question, name the force by which earth pulls everything towards itself. ठीक है, हमको पता है जैसे हम कोई भी चीज इस तरीके से ऊपर फेंकते हैं तो वो अपने आप नीचे आती है ना, क्यों आती है? क्योंकि अर्थ एक फोर्स लगाती है जिस वजह से मतलब वो उसको पुल करती है, ठीक है, अपनी साइड। तो वो फोर्स कौन सा होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रह जाएगा first.
Next question, what is the full form of LPG? LPG की फुल फॉर्म कौन सी है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ये एलपीजी की फुल फॉर्म होती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा third. Next question, shortage of food and water results in. Shortage of food, food की भी शॉर्टेज हो रही है और वाटर की भी शॉर्टेज हो रही है, तो यहाँ पे फ्लड, अर्थक्वेक, साइक्लोन ये सब नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा फेमाइन, अकाल, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा। Next question, what is the full form of CNG? पहले क्वेश्चन में हमसे एलपीजी पूछा गया था, अब हमसे सीएनजी पूछ रहे हैं। तो सीएनजी का जो, अ, करेक्ट फॉर्म होता है वो होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ये सीएनजी की करेक्ट फुल फॉर्म होती है। Next question, the instrument used for measuring earthquake on Richter scale is, ठीक है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसके, जिसकी हेल्प से अर्थक्वेक को मेजर किया जाता है? तो यहाँ पे आंसर रहेगा सेस्मोग्राफ, ठीक है। Next question, name the instrument use to listen to the heart beat. Heart beat को सुनने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है? तो हम सबको पता है स्टेथोस्कोप जो होता है वो हार्ट बीट को सुनने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। Next question, Gandhi ji worked for the upliftment of lower caste and fought against, किस उसके लिए उन्होंने ये लड़ाई की थी, ठीक है, किस उससे, अ, अनटचेबिलिटी के लिए उन्होंने ये लड़ाई की थी कि, अ, अस्पृश्यता जो है ना उसको हटाने के लिए, अनटचेबिलिटी को रिमूव करने के लिए उन्होंने ये लड़ाई की थी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा untouchability. Next question, how many players are there in kabaddi? Kabaddi में कितने प्लेयर्स होते हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा सेवन प्लेयर्स, ठीक है, ये हम सबको पता है कबड्डी में कितने प्लेयर्स होते हैं, seven players. Next question, dams on the river are constructed for, तो डैम्स को जो है वो वाटर स्टोर करने के लिए यूज किया जाता है। फिर उस वाटर को कहाँ यूज कर सकते हैं? उस वाटर को इरिगेशन यानी खेतों में सिंचाई करने के लिए यूज कर सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए उस वाटर को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा बोथ वन एंड टू, ठीक है। Next question, which of the following is the longest river of India? India की लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा गंगा। गंगा जो है वो लॉन्गेस्ट रिवर है, तो फर्स्ट आंसर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Next question, who among the following was the first home minister of India? India के फर्स्ट होम मिनिस्टर कौन थे? यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा Sardar Vallabh Bhai Patel. First option is correct. Next question, Which animal cannot listen to the sounds, instead they listen to the vibration by feeling through their skins. मतलब वो सुन नहीं सकते, ठीक है, बट जो भी वाइब्रेशंस है उनको अपनी स्किन से फील कर सकते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा स्नेक, ठीक है, सुन नहीं सकते बट जो भी वाइब्रेशन उनके अराउंड हो रहे हैं उसको अपनी स्किन से फील कर पाते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा snake. Next question, in which of the following state Gir national park located? ठीक है, गिर नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा गुजरात। गुजरात में गिर नेशनल पार्क जो है वो सिचुएटेड है। Next question, Who among the following is the present president of America? Present में कौन है प्रेसिडेंट? तो यहाँ पे आंसर आएगा जो बाइडन। ये जो है ये प्रेजेंट प्रेसिडेंट है अमेरिका के। Next question, which of the following is the national game of India? National game कौन सा है इंडिया का? हॉकी। हॉकी जो है वो नेशनल गेम है इंडिया का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा hockey, third option. Next question, which of the following is a non communicable disease? Non communicable disease मतलब पर्सन टू पर्सन नहीं फैल रही है, ठीक है, जैसे छींकने से, खांसने से या टच से जो, जो डिजीज नहीं फैल रही है वो नॉन कम्युनिकेबल हो जाएगी। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा मलेरिया, सेकंड आंसर यहाँ पे आ जाएगा malaria, second option is correct. Next question, which is the outermost part of a seed? Outermost part कौन सा होता है सीड का? मतलब सबसे आउटर जो कवरिंग है वो सीड की होती है, सीड कोट। तो यहाँ पे आंसर आएगा second, seed coat. Next question, lack of haemoglobin causes, हमारा हीमोग्लोबिन जो होता है वो हमारे ब्लड में प्रेजेंट होता है, ठीक है, और उसकी कमी से कौन सी डिजीज होती है? एनीमिया, ठीक है। एनीमिया जो है वो हीमोग्लोबिन की कमी की कमी से होती है, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन चला जाएगा एनीमिया, ठीक है। Next question, identify the name of an insectivorous plant. Insectivorous plant कौन से होते हैं? जो इंसेक्ट को खाते हैं, ठीक है, वो इंसेक्टिवोरस प्लांट हम उनको बोलते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा पिचर प्लांट, ठीक है, पिचर प्लांट यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, fourth option. Okay, next question, artificial lakes were made in earlier times in order to save, ठीक है, आर्टिफिशियल जो पुराने टाइम में आर्टिफिशियल लेक्स क्यों बनाई जाती थी, कि कौन से वाटर को सेव करने के लिए बनाई जाती थी? रेन वाटर को सेव करने के लिए आर्टिफिशियल लेक्स बनाई जाती थी। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा second. Next question, forest dwellers are called, जो फॉरेस्ट में रहते हैं उनको क्या बोलते हैं? आदिवासी बोलते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रह जाएगा सेकंड, ठीक है। Next question, right to for forest act was enacted in, forest act जो है ये कब एनफोर्स किया गया था? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा 2006, ठीक है, 2006 में ये एक्ट जो है वो पारित किया गया था। Next question, makes our bones and teeth strong, इनमें से कौन सा एक एलिमेंट है जो टीथ को और बोन्स को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा calcium, option number third. Next question and last question, right to education act was enacted in, right to education act कब एनफोर्स किया गया था? तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा 2009, फर्स्ट ऑप्शन जो है करेक्ट रहेगा।
Good morning students, welcome to the video solution of class fifth math. Question 51 है, how many times would the digit 2 be written if you wrote down all the whole numbers from 1 to 100? Question कहता है कि 1 से 100 तक की अगर अपन पूर्ण संख्या लिखें ठीक है, तो एक से सौ तक की पूर्ण संख्याओं के बीच में दो को कितनी बार लिखा जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी। अब देखो कैसे, एक से दस तक आप जाओगे तो दस लिखा जाता, दो लिखा जाता है एक बार। फिर ग्यारह से बीस तक जाओगे तो दो लिखा जाएगा कितनी बार, दो बार। एक तो आ जाएगा ट्वेल्व में और एक ट्वेंटी में, तो कितना हो गया, दो बार। इसी तरीके से अब चेंज आएगा ट्वेंटी वन से थर्टी तक, तो थर्टी में टू नहीं है, लेकिन ट्वेंटी वन से लेके ट्वेंटी नाइन तक, तो नाइन तो ये आगे प्लस यहाँ पर एक नंबर आएगा बीच में ट्वेंटी टू, यहाँ पर दो बार है तो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी नाइन तक नाइन तो ये लिख लिया और एक और रह गया तो कितना आ जाएगा प्लस वन। अब सभी में एक एक आ जाएगा, कहाँ से, थर्टी वन से फोर्टी तक हो गया एक बार, ऐसे ही फोर्टी वन से फिफ्टी तक हो जाएगा एक बार, फिर फिफ्टी वन से सिक्सटी तक हो जाएगा एक बार, सिक्सटी वन से सेवेंटी तक हो जाएगा एक बार, फिर सेवेंटी वन से एटी तक एक बार, और एटी वन से नाइन्टी तक एक बार, और फिर नाइन्टी वन से लेके हंड्रेड तक एक बार। तो कितने हो गए देखो, दस ये हो गए, तीन तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। तो कितनी बार लिखा जाता है, बीस बार। तो इसका आंसर हो जाएगा option number first. Next question देखो, question number 52, the difference between the predecessor and the successor, परवर्ती और पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती और प्रतिवर्ती के मध्य अंतर अपने को यहाँ पर चाहिए। ठीक है, तो देखो एक तो हो गया नंबर आगे का और एक हो गया नंबर पीछे का, और वो भी किसका पूछा है, वन मिलियन का। तो वन मिलियन किस तरीके से लिखा जाएगा, ये हो गया आपका वन मिलियन। अब इसका प्रीडिसीजर लिखोगे तो प्रीडिसीजर कितना हो जाएगा, इसके जस्ट एक पीछे वाला नंबर, तो हो जाएगा nine hundred ninety nine thousand nine hundred and ninety nine, ये हो गया। एक आगे का नंबर लिखोगे तो वो कौन सा हो जाएगा, वन मिलियन एंड वन, ये हो गया नंबर। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हो गया, इससे प्लस वन करोगे ये नंबर मिलेगा और प्लस वन करोगे तो ये नंबर, तो कितने का डिफरेंस हो जाएगा, टू का डिफरेंस हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर कितना हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर टू। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी थ्री, ट्वेंटी फाइव लैक्स, तो ट्वेंटी फाइव लाख प्लस करना है सिक्स थाउजेंड, तो ये हो गया सिक्स थाउजेंड, और फिर फोर टेंस, फोर टेंस का मतलब कितना हुआ फोर्टी, इन सबको ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा twenty five lakh six thousand and forty. Option match कर लो, कौन सा जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक, फिर है नेक्स्ट 54, इन सभी का मल्टीप्लाई पूछा है, 1 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 अप टू 6, तो इन सब का मल्टीप्लाई क्या जाएगा 720। मल्टीप्लाई करोगे 6 5 जा 30, 34 जा 120 और 120 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे 360 और 360 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे 720 और मल्टीप्लाई बाय 1 720 ही रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया ऑप्शन फर्स्ट। फिर है क्वेश्चन नंबर 55, कहता है fill in the missing multiple. अब देखो इन चार नंबर के बीच में एक नंबर मिस है, तो यहाँ पर पहले तो आपको ये चेक करना है कि डिफरेंस कितने का है। तो 90 से पहला नंबर हो गया 90 और 105 तक जाओगे तो कितने का डिफरेंस है 15 का। तो पहले नंबर पे प्लस 15 करोगे कितना मिलेगा 105। तो सेम डिफरेंस ही चलना चाहिए, 105 प्लस 15 करोगे तो कितना आएगा 120। तो इन दोनों के बीच में 120 मिसिंग है। आगे चेक कर लो, यहाँ पर भी डिफरेंस सेम रहना चाहिए, तो ये 120 आ गया ना, तो 120 के ऊपर प्लस 15 करोगे तो 135 आना चाहिए, तो बिल्कुल आएगा 135, तो ये नंबर मिल गया। और फिर 135 पे प्लस 15 करोगे तो लास्ट नंबर आ जाएगा 150। तो इन सब के बीच में कौन मिस है, वो है नंबर आपका 120, जो कहाँ आना चाहिए था 105 के बीच में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका हो जाएगा 120, ठीक। फिर है 56, अ फैक्टर ऑफ 91, 91 का एक अपने को गुणक चाहिए, फैक्टर चाहिए, यानी कि कौन इनमें से 91 को डिवाइड करेगा। तो 17 से डिवाइड नहीं होता है, आंसर होगा 13। 7 टाइम इसको डिवाइड करेगा, 13 मल्टीप्लाई 7 is equals to 91। 13 का 7 मल्टीपल है तो आंसर क्या हो जाएगा 13। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अंक रोमन संख्या में दोहराई जा सकती है। तो देखो रोमन संख्या में आ, कुछ जो सिंबल्स अपन यूज करते हैं उनके रूल्स हैं, उनको अपने को मालूम होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो कुछ जो साइन है वो डिफाइंड है, ये होता है 1 के लिए और ये होता है 5 के लिए, फिर आ जाएगा 10 के लिए, उसके बाद में आपके पास में आता है 50 के लिए एल, 100 के लिए सी और 500 के लिए डी और फिर 1000 के लिए एम। इन्हीं को ही अपन ऑपरेट करते हैं। जो नंबर 1 है उसको अपन 3 टाइम तक रिपीट कर सकते हैं, ठीक है, जो कि अपने पास में यहाँ ऑप्शन में नहीं है। ऑप्शन में है देखो एक तो 5 का सिंबल है, एल का सिंबल है, सी का है और डी का, यानी कि एक तो हो गया 5, ये हो गया 100 का, ये हो गया 500 का और ये हो गया 50 का। तो देखो जो 5 का मल्टीपल है ये 5 कभी भी दोहराई नहीं जा सकती, क्यों? क्योंकि अगर मुझे 10 लिखना है तो 10 का एक प्री डिफाइंड सिंबल है एक्स, तो ये 10 का होता है। यहाँ पर 5 प्लस 5 करोगे तो ये चीज क्या हो जाती है, गलत हो जाती है, ठीक है। तो 5 रिपीट नहीं होता है और अपने को बताना है कौन सा रिपीट हो सकता है, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया, ठीक। फिर हुआ 50 का, तो 50 का भी सेम यही रूल है, ये रिपीट नहीं होगा। डी भी रिपीट नहीं होता है, तो यहाँ पर कौन सा बच गया, सी, तो सी अपन रिपीट कर सकते हैं। अब जैसे 200 बताना है तो 200 के लिए ये हो गया सी सी, ठीक है, एंड सो ऑन। तो ये नियम है कुछ इसके।
फिर देखो नेक्स्ट है, write in Roman numerals of the given numbers 132। तो 132 को अपने को रोमन में लिखना है, तो देखो इसको एक्सपेंड करोगे तो ये हो गया 100 प्लस 30 प्लस 2। तो देखो 100 का साइन होता है सी, प्लस करना है 30, तो 30 का कितना हो जाता है 3 टाइम एक्स, और 2 के लिए होता है 2 स्टिक्स। इन सबको रख दो, 100 पे एड हो रहा है तो इसके आगे लिखा जाएगा, तो सी ट्रिपल एक्स और ये 2, तो ये इसका साइन हो जाएगा 132 का, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक, नेक्स्ट है 59 कि Kiran saves 1250 rupees every month, हर महीने 1250 रुपए बचाती है in a bank, how much money he will save with 1 year. तो वो एक महीने, एक साल में कितना बचा लेगी? तो देखो एक साल में महीने होते हैं अपने पास में 12, एक महीने में वो बचाती है 1250, मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आंसर आ जाएगा 0, 12 फाइव जा 60, ये आ गया 6 और ये हो गया 15। तो एक साल में कितना बचाएगा 50,000, तो ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है 60, 1/3 ऑफ अ डे, यानी कि एक दिन का एक तिहाई कितना होगा? तो एक दिन में अपने पास में होते हैं 24 ओवर, और इसका क्या पूछा है 1/3, तो 1/3 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो 3 से 24 को डिवाइड कर दो कितना आ गया 8, तो 1/3 पोर्शन किसको चला जाएगा 8 आवर्स को, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61, अंग्रेजी वर्णमाला में एच में हम जिस कोण को देख सकते हैं, तो देखो जब एच बनाते हैं तो एच में एक एंगल फॉर्म हो रहा है, अगर इन दोनों के बीच में एंगल देखा जाए तो 90 डिग्री का है, यहाँ पर भी 90 डिग्री का है, यहाँ पर भी 90 का और यहाँ पर भी 90 डिग्री का एंगल है। तो एच में देखो दो लाइंस के बीच में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है 90 का, तो आंसर क्या हो जाएगा राइट एंगल। देखो क्वेश्चन 62 है, क्या कहता है the angle measure of a clock when they make an angle which is more than right angle, right angle से बड़ा होना चाहिए, 90 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए, और अपन इसको क्लॉकवाइज देखेंगे, ठीक है, दक्षिणावर्त। अब 3 बजे, तो 3 बजे पे जो आवर हैंड होगा वो तो होगा 12 पे और ये होगा 3 पे, तो एग्जैक्ट 90 डिग्री का एंगल बनेगा, तो ये ऑप्शन नहीं होगा, मोर देन अपने को राइट एंगल चाहिए। 12 से नजदीक एक होगा तो ये हो गया एक्यूट एंगल, 90 डिग्री से कम है, ये भी अपने को नहीं चाहिए। 5 बजे यानी कि 3 के बाद में होगा तो ये 90 डिग्री से ज्यादा है, तो यहाँ पर अपन कंसीडर करेंगे, ठीक है। और 2 बजे 1 के बाद में है लेकिन 3 से नीचे है तो 90 डिग्री से कम है, तो ये भी कंसीडर नहीं होगा। तो फाइनली अपने पास में आंसर कितना आ जाता है ऑप्शन नंबर 3 5 PM, जहां पर जो एंगल बनेगा इन दोनों सुइयों के बीच में वो होगा मोर देन राइट एंगल। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है 63 prime number between 51 and 55, तो 51 और 55 के बीच में प्राइम नंबर कौन सा होता है? 53, ठीक है, सीधा सा क्वेश्चन है। 64 है, तीन एक संख्या है, 3 इज अ नंबर। अब ये 3 कौन सा नंबर होता है? देखो प्राइम नंबर बिल्कुल होता है, ठीक है, 3 में सिर्फ और सिर्फ 3 से डिवाइड जाता है या फिर 1 से जाता है, इसके अलावा और कोई नंबर नहीं होता, तो ये कंपोजिट नंबर नहीं हो सकता। और इवन नंबर 2 का डिवाइड नहीं जाता तो इवन नंबर भी नहीं होगा, तो ऑप्शन क्या हो गया अपने पास में? Option number first, 3 is a prime number. Question 65 है, क्या कहता है? Which is meaningless. अब ये रोमन न्यूमरल्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, इनमें से देख के बताना है। अब इनके लिए इनके जो रूल्स हैं वो याद होने जरूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो गलत लिखा गया है, ठीक है। अब आगे देखो ये तो क्या हो गया, 50 का साइन हो गया, और 50 पे 10 और 10 28 है, तो ये हो जाता है किसका, 70 का। ये 3 टाइम है तो ये जो 10 का सिंबल है वो 3 टाइम तक रिपीट हो सकता है, तो ये कितना हो गया 10 10 और ये 10 टोटल हो गया 30, तो ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, मीनिंगलेस आपको बताना है। अब ये क्या हो गया 10 और 10 पे आगे प्लस कितना कर रखा है 9, ये सिंबल हो गया 9 का। 10 माइनस वन, इसको हम क्या कहेंगे 10 और minus one, it is equals to 9, तो 10 प्लस 9 क्या हो गया 19। तो ये तीनों तो मीनिंग फुल है, लेकिन जो लास्ट वाला है ये मीनिंगलेस है। अब क्यों है? क्योंकि सी में से एक इधर से आप माइनस नहीं करोगे, क्योंकि ये क्या चाह रहा है, ये सी आगे वाला सी नहीं ले रहा, केवल और केवल इसी के बिहाफ में मैं बता रहा हूँ, आई सी है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि भाई 100 में से ये एक माइनस करवाना चाह रहा है, that it mean कि ये 99 होगा। लेकिन यहाँ पर 99 को लिखने का जो नियम है वो क्या होता है, 90 प्लस 9, और 90 क्या लिखा जाएगा, 100 में से 10 कम, तो 100 में से 10 कम करोगे तो सी के लेफ्ट साइड में पहले आप 10 लिखोगे, तो ये तो हो गया 90 का सिंबल, और प्लस 9 का सिंबल ये होता ही है, दोनों का क्या हो जाएगा एक्स सी और ये वन एक्स, ये होता है 99 का। अब यहाँ पर ये हो जाता है गलत, इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा यहाँ पर मीनिंगलेस हो जाएगा। फिर देखो next question 66, write the sum of, इन दोनों का आपको क्या बताना है सम, तो ये हो गया सी एम एल वी, तो सी क्या हो गया आपका 100, एम का मतलब हो गया 1000, एल का मतलब हो गया 50 और ये हो गया 5। अब देखो बड़े से पहले छोटा लिखा है, यानी कि इसमें से माइनस करना है, तो 1000 में से 100 जाएगा तो कितना बच गया 900, और फिर ऐड करना है आपको। अब इसके राइट साइड में है तो ये दोनों ऐड होंगे, तो 50 और प्लस 5 कितने हो गए 55, तो नाइन, नाइन हंड्रेड प्लस 55 कितना हो जाता है 955। अब इसके ऊपर आपको प्लस करना है कौन, एक्स वी, और ये सिंबल होता है किसका 15 का, तो 955 प्लस 15 कितना हो जाता है 970। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3।
फिर है 67, 412 rounded off to the nearest tens. Nearest tens में इसको राउंड ऑफ करना है तो 412 है, तो टेंस डिजिट को आपको पकड़ना है। टेंस डिजिट देखो 5 से छोटा है ना, तो टेंस डिजिट के अलावा जो राइट साइड में जितनी भी डिजिट है वो क्या हो जाएंगी, जीरो। और इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि इसको क्या होना है कि प्लस वन होगा या फिर जीरो होगा, वो डिपेंड करेगा जस्ट इससे एक पहले वाली राइट साइड में जो डिजिट है। अगर ये 5 से लेस देन है तो इसके ऊपर कोई भी चेंज नहीं होगा, तो ये एज it is रहेगा। और अगर ये 5 से बड़ा होता, सपोज ये होता 417, तो 5 से बड़ा हो गया तो ये तो जीरो हो जाएगा, और ये बड़ा है तो इसकी वजह से जो टेंस पे डिजिट है वो प्लस वन हो जाती है। तो अगर ऐसा होता तो ये हो जाता, लेकिन ये 5 से छोटा है तो इसका नियरेस्ट टेन क्या हो जाएगा, 410। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है 68, the average of the first odd number, first 5 odd number. तो पहले ऑड नंबर कौन कौन से हो गए, 1 3 5 7 और ये हो गए 9। अब एवरेज निकालना है तो कितने नंबर हो गए अपने पास, 5। तो 5 से डिवाइड करोगे, इन सबको ऐड कर लो, तो 3 और 1 4 प्लस 5 9, 9 और 7 16, 16 और 9 कितने हो गए, 25। 25 को 5 से डिवाइड करना है तो कितना आ जाएगा, 5। तो आंसर क्या हो जाएगा, option number first. Next question है एवरेज ऑफ 3 4 5, तो यहाँ पर भी इनका एवरेज निकालना है, तीनों को ऐड करके जितनी संख्याएं अपने पास में है उतने का डिवाइड कर दो। तो 3 नंबर है, 3 से डिवाइड कर दो, 5 और 4 9, 9 और 3 12, 12 में 3 से डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा, 4। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही होगा। फिर है 69 के बाद 70, स्पीड, यहाँ पर रिलेशन पूछा है speed is equals to what divide by time. तो स्पीड डिस्टेंस और टाइम में ये रिलेशन होता है कि speed is equals to distance upon time. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 डिस्टेंस, ठीक है, दूरी, चाल बराबर दूरी बटा समय। हम्म, देखो क्वेश्चन 71 क्या कहता है, 30 metre per second is equals to what kilometre per hour. तो किलोमीटर पर आवर में जाने के लिए आप क्या करो, सीधा सीधा eight upon eighteen upon five से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, और 1000 वगैरह 1000 डिवाइड बाई 360, 3600 सॉल्व करोगे तो एटीन अपॉन फाइव ही अपने पास में आएगा, ठीक है। तो किसको मल्टीप्लाई करना है, 30 मीटर पर सेकंड को एटीन अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये किस में आ जाएगा, किलोमीटर पर आवर में आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, it is equals to 5 से इसको डिवाइड कर दो, कितना हो गया 6 टाइम, और 6 को 18 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, 108 किलोमीटर पर आवर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 108 किलोमीटर पर आवर। या फिर ऑप्शन अप्रोच भी लेना चाहें तो किलोमीटर प्रति घंटे सो प्रति घंटे को मीटर प्रति सेकंड में भी चेंज करके देख लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर क्वेश्चन नंबर 72 देखो the amount of space a solid occupies is called. तो कोई भी सॉलिड होगा ना अपने पास में, जो जगह वो ऑक्यूपाई करेगा उसको हम क्या कहते हैं, वॉल्यूम, ठीक है, क्योंकि ये एक सॉलिड है, थ्री डी शेप है ना, इसीलिए इसी वजह से जो भी ये स्पेस ऑक्यूपाई करेगा उसको हम कहेंगे वॉल्यूम या फिर आयतन। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 73, 4 litre is equals to how many cubic centimetres. तो एक लीटर में होता है अपने पास में 1000 क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है। तो 4 लीटर में कितना हो जाएगा, तो 1000 को मल्टीप्लाई कर दो तो 4 लीटर में कितना हो जाएगा, 4000 क्यूबिक सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर है 74, घनाभ का आयतन, the volume of the rectangular box. Rectangular box होता है क्यूबॉइड की शेप में, तो उसका वॉल्यूम क्या होता है, length multiply breadth multiply height, option number first. 75 है, निम्न में से कौन प्रकार से नहीं बनाया जा सकता, प्रकार से, ठीक है, जो प्रकार अपन जो कंपास यूज करते हैं, ठीक है, तो कंपास से हम क्या नहीं बना सकते, एक लाइन नहीं बना सकते, बाकी जो दिया हुआ है आर्क हम बना सकते हैं, लाइन सेगमेंट भी बनाई जा सकती है और सर्कल भी बनाया जा सकता है, लेकिन लाइन जिसकी जो डायमेंशन है दोनों तरफ से उसको बढ़ाई घटाई जा सकती है, ठीक है, that is why कि ये कंपास की हेल्प से नहीं बनाया जा सकता। फिर उसके बाद में ऑप्शन हो जाएगा इसका फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 76, A dash is a polygon with 9 angles and 9 side. 9 तो अपने पास में क्या हो गए, एंगल हो गए, और 9 ही क्या हो गई अपने पास में, साइड हो गई, भुजा। तो 9 भुजाओं से मिलके बनी हुई शेप को हम क्या कहते हैं, नोनागोन, ठीक है, और हिंदी में बोलते हैं उसको नवभुज। नेक्स्ट है 77, 0 प्लस 11, तो किसी भी नंबर पे 0 को ऐड करोगे तो वही नंबर अपने पास में लौट के आएगा, एडिटिव आइडेंटिटी का क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है 78, 38 मल्टीप्लाई बाई 7, तो 38 को 7 से मल्टीप्लाई करना है, कितना आ जाएगा, 266, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79, 13 multiply by 7 is equals to 7 multiply by, अब यहाँ पर क्या आएगा, फिल इन द ब्लैंक्स है। अब देखो यहाँ पर प्रॉपर्टी कौन सी चल रही है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो कम्यूटेटिव का मतलब क्या होता है, A multiply B is equals to B multiply A. Order change करवाना चाह रहा है तो 7 लिख दिया, बच गया क्या 13, तो यहाँ पर क्या आएगा 13, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट है 80, a door is a solid, what solid shape is it. अब एक दरवाजा है, ठीक है, तो दरवाजे को हम कौन सी शेप में लेके जाते हैं, क्यूबॉइड में, ठीक है, जिसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों अलग अलग होती है, तो उसको हम क्यूबॉइड शेप में ही लेके जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया 80।
81 है, a book cost rupees eight, how much will three books cost. एक बुक की जो कॉस्ट है वो कितने रुपए हैं, आठ रुपए हैं, तो तीन की कितनी हो जाएगी, तो मल्टीप्लाई बाई क्या कर दोगे थ्री, एट थ्री का कितना हो गया ट्वेंटी फोर, तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फर्स्ट। 82 है, if four candle cost rupees five, एक कैंडल की कॉस्ट है, चार कैंडल की कॉस्ट है पांच रुपए, तो चार कैंडल की हो गई पांच रुपए, एक कैंडल की कॉस्ट कितनी हो जाएगी पांच बटे चार, और कितने की पूछी है, बारह कैंडल की पूछी है, तो बारह से मल्टीप्लाई कर दो, तो फोर से ट्वेल्व चला जाएगा थ्री टाइम, और फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे कितना आ जाएगा फिफ्टीन, तो बारह कैंडल के लिए कितने पैसे देना पड़ेगा पंद्रह रुपए, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही हो जाएगा। देखो एटी थ्री क्या कहता है, loss is equals to what, हानि बराबर क्या होती है, ठीक है। तो हानि कब होती है, जब हम सेलिंग प्राइस अपनी कम हो जाएगी कॉस्ट प्राइस से, यानी कि क्रय मूल्य जितने में अपन लेके आए उससे कम में अपन ने क्या कर दिया उसको बेचा, यानी कि अपना जो सेलिंग प्राइस है वो क्या हो गया, कम हो गया। तो अब वो डिफरेंस कितना होगा, तो डिफरेंस हम चेक करेंगे, तो वो जो डिफरेंस होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, हानि को। और यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू कौन है, कॉस्ट प्राइस है, तो कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को आप माइनस करोगे तो cost price minus selling price क्या हो जाएगा, हानि के लिए। तो cost price minus selling price, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ये हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर टू। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है 84, वह मूल्य जिस पर कोई वस्तु खरीदी जाती है, तो जिस मूल्य पे वस्तु खरीदी जाती है उसको हम क्या कहते हैं, कॉस्ट प्राइस, ऑप्शन नंबर फोर, क्रय मूल्य। 85 है, सेलिंग प्राइस ग्रेटर देन है कॉस्ट प्राइस, यानी कि क्या हो गया अपने को, प्रॉफिट हो गया, ठीक है, लाभ हो गया। तो selling price minus cost price किसको रिप्रेजेंट करेगा, प्रॉफिट को, लाभ को, ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 86, टू डिवाइड बाई थाउजेंड, तो टू को डिवाइड करना है थाउजेंड से, सीधा सीधा नियम है, न्यूमरेटर को एज इट इज लिखो, तीन जीरो है तो न्यूमरेटर पे से तीन डिजिट छोड़ो तो वन टू और थ्री, और फिर क्या लगा दो पॉइंट, तो ये हो गया zero point zero zero two, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 87, 5.809, the digit nine is in the place, यानी कि वो नाइन का पूछ रहा है वो कौन सी प्लेस पे है, तो पॉइंट के बाद में देखो पहला होता है टेंथ का, दूसरा होता है हंड्रेड्स का, और तीसरा होता है थाउजेंड्स का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। ये यहाँ पर थर्ड डिजिट है पॉइंट के बाद में, तो टेंथ, हंड्रेड और ये हो गया थाउजेंथ पे, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, सिंप्लीफाई करना है यहाँ पर देखो 8 मल्टीप्लाई 8 माइनस 6 मल्टीप्लाई 8, तो दोनों में देखो 8 को कॉमन ले लो, तो यहाँ से क्या बच गया 8 माइनस सिक्स, तो 8 को किससे मल्टीप्लाई करना है, 8 में से 6 के कितने बच गए 2, तो 8 टू जा सिक्सटीन, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, सब्ट्रैक्टिंग 10,000 फ्रॉम 1 मिलियन, तो एक मिलियन में से एक मिलियन में से माइनस करना है टेन थाउजेंड को, तो टेन थाउजेंड को माइनस करोगे तो ये तो हो गए चार जीरो एज it is, यहाँ पर जीरो में से एक जाता नहीं है, सौ में से एक है, कितने बच गए निन्यानवे, तो ये हो गया नौ लाख नब्बे हजार, तो ऑप्शन नंबर आ जाएगा फर्स्ट। ठीक है, फिर उसके बाद में है नेक्स्ट क्वेश्चन, हम पानी को मापते हैं, वी मेजर वाटर इन। अब वाटर है लिक्विड, लिक्विड है तो लिक्विड को हम ना तो किलोग्राम में नापते हैं, किलोग्राम आता है किसके लिए, मेजरमेंट ऑफ वेट, और सेंटीमीटर आती है लेंथ के लिए, तो ये भी नहीं होगा। इसका आंसर हो जाएगा लीटर, तो कोई भी लिक्विड चीज होगी उसको हम लीटर्स में नापते हैं, और मीटर भी लेंथ के लिए यूनिट होती है। ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। फिर है नाइन्टी वन, एक रुपया इज इक्वल्स टू कितने पैसे, तो एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, सौ पैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी टू, हम अपना भार मापते हैं, we can measure our weight. अब वेट है वो किसमें हो जाएगा, किलोग्राम के लिए, तो इसका ऑप्शन चला जाएगा फर्स्ट। मीटर और सेंटीमीटर होती है लेंथ के लिए, और लेंथ का भी और लीटर का भी अपन ने डिस्कस करा था, लीटर होता है किसके लिए, लिक्विड, कोई भी लिक्विड आइटम होगा उसको हम लीटर में नापेंगे, तो ऑप्शन कौन सा चला जाएगा, option number first KG, kilogram. Ninety three है how many tens make a crore, यानी कि कितने टेंस मिलके करोड़ बनाएंगे। तो देखो सबसे पहले लिखो वन करोड़, ये हो गया एक करोड़। अब इसको टेन के पार्टीशन में डिवाइड करना है, तो ये हो गया टेन, कितने टेन को किससे मल्टीप्लाई करोगे, तो देखो नंबर ऑफ जीरो कितने हैं, थ्री और फोर सेवन जीरो हो गए, वन जीरो ये हो गया, तो सिक्स जीरो अपने को इधर चाहिए, ये हो गया। अब इसको देख लो ये कितना हो गया, टेन लाख टेन मिलेंगे तो क्या बनाएंगे, एक करोड़ बनाएंगे। तो टेन लाख देख लो कहां पर है, ये रहा ऑप्शन नंबर फोर। फिर है factors of a numbers are, यानी कि एक नंबर के फैक्टर्स हो सकते हैं। पहला कह दिया फाइनाइट, यानी कि परिमित, जिनको अपन गिन सकते हैं कि भाई फैक्टर जितने भी होंगे उनको हम गिन सकते हैं बिल्कुल। जैसे कि मैंने लिख दिया ट्वेल्व, तो ट्वेल्व के फैक्टर शुरू हो जाएंगे वन से और ट्वेल्व तक चलेंगे, तो कोई नंबर तक अपन को काउंटिंग करनी है तो वो फाइनाइट सीरीज होती है। अब इनफाइनाइट है तो इनफाइनाइट नहीं होगा, जीरो है तो कोई भी नंबर होगा तो उसके जीरो फैक्टर पॉसिबल ही नहीं है, कम से कम एटलीस्ट वन और नंबर खुद तो होगा ही होगा, तो कम से कम दो फैक्टर तो होंगे ही होंगे। ठीक है, तो आंसर इसका क्या चला जाएगा, फाइनाइट, जिनको अपन काउंट कर सकते हैं। नाइन्टी फाइव है which of the following does not divide three six three zero. तो देखो थ्री सिक्स थ्री जीरो है तो नाइन का चेक करोगे तो सम ऑफ डिजिट करोगे, ठीक है। तो तीन और छः नौ और तीन बारह, तो ये बारह हो गया, तो नौ इसको डिवाइड नहीं करेगा, ठीक। पहला तो ये हो गया। इलेवन है तो इलेवन इसको डिवाइड करेगा, क्योंकि अल्टरनेट डिजिट्स को ऐड करोगे तो थ्री प्लस थ्री कितना हो गया सिक्स, और माइनस करोगे सिक्स प्लस जीरो को तो कितना हो गया सिक्स, सिक्स में से सिक्स गए जीरो, तो इसको इलेवन डिवाइड कर देगा। फिर है फाइव, तो लास्ट डिजिट जीरो है तो फाइव भी उसको डिवाइड कर देगा। फिर है फोर को लास्ट डिजिट अपने पास में रहती है, लास्ट टू डिजिट थर्टी, और थर्टी को फोर डिवाइड नहीं करता है तो डिवाइड करोगे तो ये डिवाइड नहीं करेगा, तो ऑप्शन यहाँ पर अपने पास में आ जाता है नौ का और चार का दोनों का, तो एक और चार दोनों ही सही हैं, ठीक है। फिर देखो next question, HCF of coprime number is always, दो को प्राइम नंबर होंगे उनका एचसीएफ हमेशा क्या होता है, वन होता है। एचसीएफ का मतलब ये हो गया कि भाई उनका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है वन के अलावा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 कि which solid figure has all its faces as triangle, सारी की सारी फेसेस क्या होंगी, ट्राइंगल होगी, तो केवल और केवल एक ही में होता है इसमें, तो ट्राइंगुलर पिरामिड। क्यूबॉइड में अपने पास में रेक्टेंगल होता है, कॉन में अपने पास में एक सर्कल होता है और एक कर्व्ड सरफेस एरिया होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपने पास में इन दोनों में ही ट्राइंगल नहीं होता है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option number first triangular pyramid. Next है 98 कि अपने को कॉस्ट प्राइस दी हुई है, क्रय मूल्य कितना हो गया 85 और विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस अपने पास में हो गई सत्तर रुपये। लॉस पूछा है, देखो सेलिंग प्राइस बड़ी छोटी हो रही है, यानी कि यहाँ पर लॉस है, तो लॉस कितने का हो जाएगा, cost price minus selling price, तो 85 में से 70 को माइनस करोगे तो कितना जाएगा फिफ्टीन रुपीज, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट है 99, और shopkeeper bought a transistor for rupees two five zero zero, two thousand five hundred ये लेके आए, यानी कि कॉस्ट प्राइस हो गई, और इसको सोल्ड कर दिया, यानी कि सेलिंग प्राइस आपके पास में कितनी आ गई तीन हज़ार रुपये, तो पाँच सौ रुपये ज़्यादा में बेचा है तो इसको क्या हुआ प्रॉफिट, प्रॉफिट कितने का हो गया पाँच सौ रुपये का, और यही पूछा है व्हाट वाज हिज प्रॉफिट, तो उसका प्रॉफिट कितने का हो गया पाँच सौ रुपये का। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the odd one in the following, निम्न में से विषम, यानी कि विषम यानी ये बताना है कि इन चारों में से अलग संख्या कौन सी है। तो देखो यहाँ पर सैंतीस है, ये एक प्राइम नंबर है, फिफ्टी सेवन ये प्राइम नंबर नहीं है, ये कंपोजिट नंबर है, फोर्टी सेवन ये प्राइम नंबर है और नाइन्टी सेवन भी प्राइम नंबर है। तो इनमें से अलग कौन है, देखो तीन तो बाकी की प्राइम नंबर है और एक क्या रह गया कंपोजिट नंबर हो गया, तो तीनों में से अलग संख्या कौन सी हो गई ऑप्शन नंबर थ्री फिफ्टी सेवन। तो ये हो गए अपने क्लास फाइव का video solution. Thank you, bye bye.